हेलो मित्रों, नमस्कार। यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैराथन, हमारी इन्वायरमेंट की मैराथन स्टार्ट किया है मैंने, तो मैराथन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस मैराथन में आपको नए नए प्रकार के क्वेश्चन मैं छांट करके दे रहा हूँ। बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस आपकी इस मैराथन से होने वाली है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन की श्रृंखला में। पहला क्वेश्चन है, भूमि क्षरण किसके द्वारा रोका जा सकता है? तो भूमि का क्षरण हम किस प्रकार से किसके द्वारा रोक सकते हैं? तो पहला हम देखते हैं, शाकाहारी जानवरों द्वारा चरने की अनुमति देना, या भूमि को ढकने के लिए फसलें उगाना, या फिर मिट्टी की उर्वरता उर्वरता घटाना, या चौथा है मिट्टी की उर्वरता बढ़ाना। तो जो इसका उत्तर होगा आपका ये होगा बी। क्या होगा? बी, भूमि को ढकने के लिए फसलें उगाना। भूमि को ढकने के लिए फसलें उगा देंगे हम तो भूमि क्षरण बहुत अधिक रूप में रुक जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दल शिक्षण का सोपान है। दल शिक्षण का सोपान है योजना, योजना और संगठन, संगठन और मूल्यांकन। तो दल शिक्षण का जो सोपान है वो है आपका चौथा ऑप्शन है योजना, संगठन और मूल्यांकन। तो ये आपका दल शिक्षण का सोपान हो जाएगा, सबसे लास्ट वाला, योजना, संगठन और मूल्यांकन। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक अकार्बनिक पदार्थ है, नहीं है? अकार्बनिक पदार्थ नहीं है आपको बताना है। कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, पोटा, प्रोटीन। तो इसका जो आंसर होगा ये होगा प्रोटीन। प्रोटीन आपका क्या है कि अकार्बनिक पदार्थ नहीं है प्रोटीन, है ना। अगला क्वेश्चन है, खाद्य पदार्थ सुरक्षित रखने के की प्रक्रिया कहलाती है। खाद्य पदार्थ सुरक्षित रखने की प्रक्रिया कहलाती है, तो वो कहलाती है खाद्य संरक्षण। क्या कहलाती है? खाद्य संरक्षण। आपको ऑप्शन चार दे देगा, तो इसमें से बताना है आपको खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने की प्रक्रिया कहलाती है, खाद्य संरक्षण कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके शरीर को विटामिन और खनिज की आवश्यकता है क्योंकि ये शरीर को ऊर्जा देते हैं, ये चयापचय प्रतिक्रियाओं को पूरा करने में मदद करते हैं, या फिर ये शरीर के अंगों को इंसुलेट करते हैं, या इसका इसके बाद चौथा देखेंगे कि ये शरीर में गर्मी निकालते हैं। तो ये जो इसका ऑप्शन का उत्तर होगा ये होगा बी, ये चयापचय प्रतिक्रियाओं को पूरा करने में मदद करते हैं। ठीक है, आपके शरीर में जो विटामिन और खनिज होते हैं वो क्या करते हैं? चयापचय प्रतिक्रियाओं को पूरा करने में मदद करते हैं। अगला क्वेश्चन, पोटेशियम सल्फेट निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? पोटेशियम सल्फेट सरल उर्वरक का, घरेलू उर्वरक का, मिश्रित उर्वरक का। तो इसमें से आपको उत्तर बताना है। तो जो पोटेशियम सल्फेट है वो है सरल उर्वरक का उदाहरण। काय का? सरल उर्वरक का उदाहरण।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार तमिलनाडु में हर बारह साल में एक बार मनाया जाता है? तमिलनाडु में हर बारह साल में एक बार मनाया जाता है। इसके ऑप्शन देखिए, पहला है फ्लोट फेस्टिवल, दूसरा है मामल्लापुरम, तीसरा है जल्लीकट्टू या चौथा है महामघम। तो इसका जो उत्तर होगा आपका ये होगा महामघम, ठीक है। महामघम बारह साल में एक बार मनाया जाता है तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन देखिए, खो खो की एक टीम में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? खो खो की एक टीम में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? तो सात होते हैं, आठ होते हैं, बारह होते हैं, पंद्रह होते हैं। तो जो इसका आंसर होगा वो होगा बारह। खो खो के खो खो की टीम में कुल बारह खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भगोरिया हाट महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो ये चार राज्य दिए, उड़ीसा, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, केरल। तो इसका जो आंसर होगा आपका वो होगा मध्य प्रदेश। भगोरिया हाट महोत्सव मध्य प्रदेश में मनाया, आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षण और अधिगम योजना प्रक्रिया में छात्रों को शामिल करने का अर्थ है। शिक्षण और अधिगम योजना प्रक्रिया में छात्रों को शामिल करने का अर्थ योजना बनाने में सभी छात्रों की भागीदारी, या दूसरा योजना बनाने में केवल बुद्धिमान छात्रों की भागीदारी, तीसरा योजना बनाने में केवल कमज़ोर छात्रों की भागीदारी, या चौथा योजना बनाने में कोई भी बच्चा भाग नहीं ले सकता। तो शिक्षण अधिगम योजना प्रक्रिया में छात्रों का शामिल होने का अर्थ है आपका योजना बनाने में सभी छात्रों की भागीदारी। इसका उत्तर पहला होगा, सभी छात्रों की भागीदारी होगी योजना बनाने में। ऑप्शन को आप थोड़ा पढ़ने पढ़ते समय ध्यान से पढ़ा करो, आंसर वहीं छुपा रहता है। अगला क्वेश्चन देखिए, India state of forest report, Bharat one स्थिति रिपोर्ट खालिस्तान प्रकाशित की जाती है वार्षिक, द्विवर्षीय या त्रैमासिक या हर पाँच साल में। तो India state of forest report ये आपकी हर द्विवर्ष में, दो वर्षों में ये क्या की जाती, प्रकाशित की जाती है। अगला क्वेश्चन है, अंटार्कटिक ओजोन छिद्र की खोज कब हुई? अंटार्कटिक ओजोन छिद्र की खोज तिरसठ में, बहत्तर में, पचासी में, उन्नीस सौ या फिर उन्नीस सौ तिरानवे में। तो उन्नीस सौ, इसका जो आंसर होगा ये होगा उन्नीस सौ पचासी। उन्नीस सौ पचासी में ओजोन छिद्र की खोज हुई, अंटार्कटिका में ओजोन छिद्र की खोज हुई। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, डायरेक्ट उत्तर, सीएनजी का पूरा नाम। सीएनजी का पूरा नाम याद रख रहना चाहिए आपको, compress, compressed natural gas, compressed natural gas. CNG का पूरा फुल फॉर्म आपको कहीं भी पूछा जा सकता है, इसलिए मैं डायरेक्ट उसके, उसका उत्तर बता रहा हूँ। सीएनजी का पूरा नाम कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, ठीक है, याद रखेंगे आप।
अगला क्वेश्चन देखिए, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में सबसे बुरा प्राकृतिक खतरा है। उष्णकटिबंधीय जो क्षेत्र होते हैं उसमें सबसे बुरा प्राकृतिक खतरा क्या है? उष्णकटिबंधीय चक्रवात, सुनामी, बाढ़, भूकंप। तो जो इसका आंसर होगा ये होगा उष्णकटिबंधीय चक्रवात। उष्णकटिबंधीय चक्रवात के का यहाँ सबसे बुरा नुकसान होता है, प्राकृतिक नुकसान, उष्णकटिबंधीय चक्रवात। अगला क्वेश्चन है, गेहूँ किस प्रकार की मिट्टी में अच्छी तरह उगता है? गेहूँ किस प्रकार की मिट्टी में अच्छी तरह उगता है? काली में, पीली में, लाल में, जलोढ़ में। तो जो इसका उत्तर होगा आपका ये होगा पीली मिट्टी में। पीली मिट्टी में गेहूँ बहुत अच्छा अच्छी उपज दे देता है। अगला प्रश्न है, बायोमास ऊर्जा का सबसे बड़ा संभावित स्रोत क्या है? बायोमास ऊर्जा का सबसे बड़ा संभावित स्रोत क्या है? तो धान, चावल, वानिकी अवशेष, शैवाल या खोई, गन्ने का रेशेदार अपशिष्ट। तो बहुत ही अच्छा इसका उत्तर आपका लास्ट है ऑप्शन, ये है गन्ने का रेशेदार अपशिष्ट खोई। ये क्या करता है? बायोमास ऊर्जा का सबसे बड़ा संभावित स्रोत है। अगला क्वेश्चन है, भूतापीय ऊर्जा कहाँ से प्राप्त होती है? भूतापीय ऊर्जा कहाँ से प्राप्त होती है? लकड़ी जलाने से, जमीन के नीचे से, प्राकृतिक गैस के रूप में, सूरज की रोशनी से। तो जो इसका उत्तर होगा ये होगा आपका उत्तर बी, जमीन के नीचे से। भूतापीय ऊर्जा कहाँ से प्राप्त होती है? तो जमीन के नीचे से प्राप्त होती है। अगला क्वेश्चन स्क्रीन में आपके सामने है, 2008 में भारत के, भारत ने विश्व कॉफ़ी उत्पादन का कितना प्रतिशत उत्पादन किया? 2008 में भारत में विश्व कॉफ़ी उत्पादन का कितना प्रतिशत उत्पादन किया? तो इसका उत्तर बताना है आपको, एक दशमलव पाँच प्रतिशत, पचास प्रतिशत, तीन दशमलव दो प्रतिशत या छः प्रतिशत। तो इसका उत्तर होगा आपका ये होगा तीन दशमलव दो प्रतिशत। तीन दशमलव दो प्रतिशत इसका उत्तर होगा। ये विश्व कॉफ़ी उत्पादन का कितना प्रतिशत? 2008 में तीन दशमलव दो प्रतिशत उत्पादन प्राप्त किया। अगला प्रश्न है, बालक की मानसिक क्षमता के विकास में किसका प्रमुख योगदान है? बालक की मानसिक, या समझना है क्वेश्चन को, बालक की मानसिक क्षमता के विकास में किसका प्रमुख योगदान है? अनुवांशिकता का, परिवार का, दोस्त का, पिता का। तो इसका जो उत्तर होगा आपका ये होगा अनुवांशिकता का। मानसिक क्षमता में अनुवांशिकता का ज़्यादा विकास होता है, योगदान होता है, सॉरी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। जर्दी या पीला प्रोटीन अंडे के तरल वजन का लगभग खालिस्तान प्रतिशत बन, बनाता है। तो इसमें आपको बताना है बारह प्रतिशत, बाईस प्रतिशत, तिरालीस प्रतिशत या तैंतीस प्रतिशत। तो जर्दी या पीला प्रोटीन अंडे के तरल वजन का तैंतीस प्रतिशत, कितने प्रतिशत? तैंतीस प्रतिशत क्या करता है? प्रोटीन बनाता है।
तैंतीस प्रतिशत इसका आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का कौन सा समुदाय प्रकृति संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है? तो राजस्थान का कौन सा समुदाय? बंजारा, जैन, राजपूत या विश्नोई? तो जो इसका आंसर होगा वो होगा विश्नोई। विश्नोई समुदाय प्रकृति संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वांटम क्रिप्टोग्राफी को माना जाता है। क्वांटम क्रिप्टोग्राफी को माना जाता है फ्यूचर प्रूफ, सरल विधि, वर्तमान प्रूफ या मूल अनुसंधान। तो इसका जो उत्तर होगा ये है पहला, फ्यूचर प्रूफ। अगला क्वेश्चन, एक बिंदु से आने वाले जल प्रदूषण को कहते हैं। एक बिंदु से आने वाले जल प्रदूषण को क्या कहते हैं? तो कहते हैं बिंदु स्रोत प्रदूषण, बिंदु स्रोत प्रदूषण। अगला क्वेश्चन है, खाद नियमित अंतराल पर का करनी चाहिए। खाद नियमित अंतराल पर करनी चाहिए, अन्यथा पौधे खालिस्तान बन जाते हैं। तो ये क्या बन जाते हैं? सीधी सीधी बात है, कमज़ोर बनेंगे, उत्पादक बनेंगे, मजबूत बनेंगे, लंबा बनेंगे। बिल्कुल साफ साफ उत्तर दिख रहा है यहाँ पे। इसका जो उत्तर होगा ये कमज़ोर होगा, है ना। देखिए जो प्रश्न हैं थोड़े छोटे वो वर्डों में दिख रहे होंगे, तो उनको थोड़ा आप क्या है जूम करके देख लें मोबाइल में, और स्क्रीन को टेढ़ा करके देख लें, क्योंकि ये प्रश्न मेरे द्वारा पीडीएफ में बनाए थे, तो पीडीएफ थोड़े छोटे वर्डों में बनी हुई है, इसलिए प्लीज़ आप क्या करें बड़ा करके देख लें। पर क्वेश्चनों का संग्रह बहुत अच्छा है, इसलिए आपको समझते हुए चलना है, ठीक है। ध्यानपूर्वक आप क्वेश्चनों को लगाएंगे। प्रैक्टिस सेट बहुत अच्छी प्रैक्टिस सेट आपको दे रहा हूँ मैं, तो आगे और भी देते जाऊँगा। चलिए ठीक है, अगले वीडियो में मिलते हैं। अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लें चैनल को। बहुत ही अच्छी तैयारी के साथ में आपको प्रैक्टिस सेट मिलने वाली है, ठीक है। धन्यवाद।